हेलो दोस्तों, मेरा नाम है शिवम। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको विषाणु अर्थात Virus तथा जीवाणु अर्थात bacteria के बीच क्या अंतर होता है उसको हम बताएंगे। अगर आपने हमारा चैनल अभी तक subscribe नहीं किया है तो चैनल को subscribe कर लीजिए और बेल आइकन को भी हिट कर दीजिए, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। चलिए दोस्तों, चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड की तरफ। नेक्स्ट स्लाइड आपके सामने आ गया है। इसको मैं थोड़ा सा बड़ा कर देता हूं जिससे कि आपको अच्छे से दिख सके। उम्मीद करता हूं कि आपको ये स्लाइड अच्छे से दिख रही होगी। दोस्तों, हमने एक तरफ लिखा है विषाणु अर्थात Virus, दूसरी तरफ लिखा है जीवाणु अर्थात bacteria. पहला अंतर है विषाणुओं का मापन मिली माइक्रॉन में किया जाता है और जीवाणु में है जीवाणुओं का मापन माइक्रॉन में किया जाता है। यहाँ पर मापन शब्द का क्या मतलब है, आइए मैं आपको बताता हूँ। जैसे जब हम बाज़ार में चीनी लेने जाते हैं तो हम कहते हैं एक किलो चीनी दे दो, या हम कहते हैं आधा किलो चीनी दे दो, तो यहाँ पर हम किलो शब्द यूज करते हैं। जब हम बाज़ार में केला लेने जाते हैं तो हम कहते हैं एक दर्जन केला दे दो या आधा दर्जन केला दे दो, तो यहाँ पर हम दर्जन शब्द यूज करते हैं। तो ऐसे ही दोस्तों, जो छोटे जीवों होते हैं, जो छोटे जीव होते हैं, उनको देखने के लिए माइक्रॉन और मिली माइक्रॉन शब्द यूज किया जाता है। विषाणु जो होते हैं वो बहुत छोटे होते हैं, इसलिए इनको देखने के लिए मिली माइक्रॉन शब्द यूज करते हैं। और जीवाणु जो होते हैं वो थोड़े से विषाणु के कंपेयर में बड़े होते हैं, इसलिए हम इनको माइक्रॉन से माप कर सकते हैं। ओके, तो उम्मीद करता हूँ आपको पहला पॉइंट समझ में आ गया होगा। दूसरा पॉइंट है विषाणु सामान्यतः 10 से 300 मिली माइक्रॉन आकार के होते हैं। ओके, इनके साइज क्या है, 10 से 300 मिली माइक्रॉन। ये केवल इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी द्वारा देखे जा सकते हैं। अब हम बात करते हैं जीवाणु के बारे में। तो दोस्तों, जीवाणु 2 से 10 माइक्रॉन आकार के होते हैं और इनको लाइट माइक्रोस्कोप अर्थात प्रकाश सूक्ष्मदर्शी द्वारा भी देखा जा सकता है।
तीसरे पॉइंट पर बात करते हैं, विषाणु निर्जीव व सजीव के बीच संयोजक कड़ी माना जाता है, जबकि जीवाणु अति प्राचीन जीव जगत के सदस्य माने जाते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं, विषाणुओं के शरीर में कोई कोशिकीय संरचना नहीं होती है, जबकि जीवाणुओं के शरीर में कोशिकीय संरचना देखने को मिलती है। नेक्स्ट बात करें, विषाणु में कोशिका भित्ति अर्थात सेल वॉल नहीं होती है, जबकि जीवाणु जीवाणु में कोशिका भित्ति अर्थात सेल वॉल देखने को मिलती है। जीवाणु जो होते हैं वो फिल्टर पेपर से छनकर अलग हो जाते हैं। जैसे घर में अगर आप चाय बनाते होंगे तो आप देखते होंगे एक छन्नी होती है जिसमें हम चाय को छानते हैं, तो हमारा जो चाय होता है वो नीचे चला आता है और अदरक हुआ और हमारा जो चाय पत्ती हो गई वो इसी छन्नी में अटक जाते हैं। तो इसी प्रकार दोस्तों, जब हम विषाणु और जीवाणु दोनों को छानते हैं तो क्या होता है, जो जीवाणु होता है वो नहीं छनता है और ऊपर ही अटक जाता है, जबकि विषाणु जो होता है वो छनकर नीचे आ जाता है। इसलिए हम कहते हैं जीवाणु जो होता है वो फिल्टर पेपर से नहीं छनता है, जबकि विषाणु फिल्टर पेपर को भी पार कर जाता है। तो यहाँ पर देखिए लिखा है ये फिल्टर पेपर से होकर निकल जाते हैं और इसमें लिखा है ये सूक्ष्म फिल्टर पेपर द्वारा छनकर अलग कर सकते हैं। मतलब दोनों फिल्टर पेपर से पार कर सकते हैं, लेकिन जो जीवाणु होता है वो बहुत ही रेयर फिल्टर पेपर से पार होता है और जो विषाणु होता है लगभग सभी प्रकार के फिल्टर पेपर से पार हो जाता है। नेक्स्ट बात करें, विषाणुओं में जीव द्रव्य नहीं होता है, जबकि जीवाणुओं में जीव द्रव्य, केंद्रकीय पदार्थ व राइबोसोम सभी चीज़ें पाई जाती हैं। अगला बात करें, रासायनिक दृष्टि से ये केवल प्रोटीन व न्यूक्लिक अम्ल के बने होते हैं। अगर रासायनिक दृष्टि से देखा जाए तो जो विषाणु होते हैं वो केवल प्रोटीन और न्यूक्लिक अम्ल के बने होते हैं, जबकि जीवाणुओं के विभिन्न रासायनिक पदार्थ कार्बोहाइड्रेट, वसाएं, प्रोटीन्स, लवण आदि होते हैं। अगर हम बात करें न्यूक्लिक अम्ल, अर्थात एक प्रकार के विषाणु में केवल एक ही प्रकार का न्यूक्लिक एसिड अर्थात न्यूक्लिक अम्ल पाया जा सकता है, या तो वो डीएनए हो सकता है या तो वो आरएनए हो सकता है। मतलब कहने का यहाँ पर सिंपल सी बात यह है अगर ये विषाणु है तो इसमें न्यूक्लिक अम्ल जो है वो या तो डीएनए होगा या फिर आरएनए होगा। मतलब एक विषाणु में केवल एक न्यूक्लिक अम्ल पाया जाएगा। अगर Virus में डीएनए है तो डीएनए ही पाया जाएगा, अगर Virus में आरएनए है तो आरएनए ही पाया जाएगा। लेकिन यहीं पर बात करें जीवाणु की, तो दोस्तों इसमें दोनों प्रकार के न्यूक्लिक अम्ल देखने को मिलते हैं। जीवाणुओं के केंद्र की पदार्थ में दोनों न्यूक्लिक अम्ल अर्थात डीएनए तथा आरएनए दोनों देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट बात करें, विषाणु अन्य जीवों में हानिकारक रोग उत्पन्न करते हैं। जो विषाणु होते हैं वो हमेशा रोग उत्पन्न करते हैं, लेकिन जो जीवाणु होते हैं वो लाभदायक और हानिकारक दोनों प्रकार के होते हैं। विषाणु जो होते हैं वो लाभदायक भी होते हैं और हानिकारक भी होते हैं। नेक्स्ट बात करें, विषाणु ऑब्लिगेट पैरासाइट होते हैं। ऑब्लिगेट पैरासाइट मतलब केवल होस्ट डिपेंडेंट होते हैं, जिस होस्ट को सेलेक्ट कर लेते हैं उसी पर अपना पूरा जीवन व्यतीत करते हैं। लेकिन जो जीवाणु होते हैं वो स्वपोषी, परपोषी और परपोषी में परजीवी, मृतोपजीवी या सहजीवी सभी हो सकते हैं। तो दोस्तों ये है विषाणु और जीवाणु के बीच अंतर। तो ध्यान से देख लीजिए, इस टेबल को आप अपने कॉपी में नोट कर लीजिए और इन सभी पॉइंट्स को बार-बार दोहराइए। और अगर आपके पेपर में विषाणु तथा जीवाणु के बीच अंतर आता है तो आपको क्या करना है, ऐसे ही कॉलम बनाना है और सारे पॉइंट्स को लाइन से लिख देना है। तो दोस्तों आपको जो मार्क्स है वो टोटल मिल जाएगा। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe कर लीजिए ताकि ऐसी ही इम्पोर्टेंट और नॉलेज फुल वीडियो आपको मिलती रहे। चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक जय हिंद, वंदे मातरम।